Hello and welcome to Amy Crazy Tadka. मेरा नाम है तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ डबल बेड यानी कि किंग साइज ब्लैंकेट को घर में ही ड्राई क्लीन करने का बहुत ही आसान तरीका, वो भी washing machine में। जी हाँ दोस्तों, ठंडी का सीज़न आने वाला है और ठंडी के सीज़न में हम सभी लोग जो है ब्लैंकेट लेते ही हैं, इस्तेमाल करते ही हैं, लेकिन उससे पहले यूज़ करने से पहले ब्लैंकेट को धोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ब्लैंकेट को धोने के लिए आपको कहीं भी ड्राई क्लीन में देने की ज़रूरत नहीं है, आप घर में ही आसानी से ड्राई क्लीन कर सकते हैं, जब मन चाहे तब कर सकते हैं। पूरी जानकारी के लिए बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को।
दोस्तों जो मेरी washing machine है वो सैमसंग की washing machine है और ये 6.5 केजी की है और इसी 6.5 केजी में हम धोने वाले हैं डबल बेड ब्लैंकेट को। तो चलिए सबसे पहले ब्लैंकेट को हम अंदर डाल देते हैं। तो ब्लैंकेट को वॉश करने के लिए चाहे तो आप डिटर्जेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन मैं यहाँ पे ले रही हूँ ईजी का पैकेट जो सिर्फ दस रुपये में आता है। तो यहाँ पे मैं पूरे पाउच को इसमें खाली कर दूँगी और डायरेक्टली देखिए मैं डाल रही हूँ ब्लैंकेट के ऊपर। अगर आप डिटर्जेंट डाल रहे हैं तो डिटर्जेंट को आप बिल्कुल भी इसे ऊपर से ना डालें, आप डिटर्जेंट को जो बॉक्स दिया है उसके अंदर ही डिटर्जेंट को डालें। तो डिटर्जेंट को घुलने में प्रॉब्लम है और लिक्विड जो ये फॉर्म में है इजी, इसको घुलने में कोई दिक्कत नहीं होता है, ये आराम से घुल जाता है। तो चलिए अब मशीन का लिड बंद कर देते हैं, मेन स्विच को ऑन कर देंगे। मेन स्विच को मैंने यहाँ पे ऑन कर दिया है। अब अब पानी वाले टैप को ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे कर देंगे हम पावर को ऑन। तो मैंने यहाँ पे पावर को ऑन कर दिया है। उसके बाद साइकिल पे देखिए मैंने डिफ़ॉल्ट जो मेरा साइकिल है वो है क्विक वॉश पे, तो मैं चेंज करना चाहूँगी और इसको करते हैं ब्लैंकेट पे, क्योंकि हमें ब्लैंकेट धोना है। तो ब्लैंकेट पे जैसे ही आप सिलेक्ट करते हैं, देखिए यहाँ पे वाटर लेवल जो है ऑटोमेटिकली ब्लैंकेट के वज़न के हिसाब से मशीन ने ऑटोमेटिकली यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। तो ऑटोमेटिकली सेट हो चुका है। तो मैं यहाँ पे कर देती हूँ वाटर लेवल को फाइव। तो जस्ट आपको दिखाने के लिए तो कि देखिए वाटर लेवल को आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे वाटर लेवल को फाइव कर देती हूँ। तो इस मशीन में आपको दोस्तों मानसून का ऑप्शन भी मिलता है, यानी कि जब आप मानसून का ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं तो ब्लैंकेट जो है ज़्यादा ड्राई होती है। तो चलिए अब मशीन को हम स्टार्ट कर देते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे सिलेक्ट रहता है वॉश, रिंस और स्पिन। चलिए मशीन को हम स्टार्ट कर देते हैं और जैसे ही आप स्टार्ट करते हैं देखिए पानी लेना शुरू कर दिया है मशीन ने। तो पानी जैसे कि हमने सिलेक्ट किया है लेवल फाइव, वाटर लेवल फाइव तक पहुंच जाता है। मशीन देखिए अपने आप स्टार्ट हो जाती है। तो मशीन में ब्लैंकेट धोने का पूरा प्रोसीजर इस वीडियो में आपके साथ में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे देखिए सिक्सटी नाइन मिनट अभी बचा है। तो वीडियो को दोस्तों पूरा देखिए बिना स्किप किए, ताकि अच्छे से आपको समझ में आ जाए। और इस वीडियो को पूरा देखने से आपको कोई भी डाउट मन में आपके नहीं रहेगा। तो यहाँ पे दोस्तों रिंस हो रहा है, ये पूरा पानी जो है निकाल के ब्लैंकेट को ड्राई कर लेगा और यहाँ पे अभी 50 मिनट्स और बचा है। तो यहाँ पे देखिए ब्लैंकेट को सुखाने के बाद में फिर से एक बार मशीन पानी ले रहा है। ये दोबारा से मतलब सेकेंड टाइम मशीन पानी ले रहा है और 47 मिनट्स यहाँ पे अभी बचे हैं। तो हम ये भी देखेंगे कितनी बार मशीन यहाँ पे पानी लेता है और कितने अच्छे से ब्लैंकेट को धोता है। पानी भर चुका है और 43 मिनट्स अभी बाकी है ऑपरेशन कंप्लीट होने के लिए। अब वॉश हो चुका है, फिर से दोबारा पानी निकल रहा है और फिर से एक बार पानी जो है मशीन वापस लेगा, फ्रेश पानी। और 39 मिनट्स यहाँ पे अभी बचा है। पानी पूरी तरह से निकल जाने के बाद में दोबारा से स्पिन हो रहा है। ड्राई होने के बाद में दोबारा से मशीन पानी ले रही है। तो यहाँ पे तीसरी बार मशीन जो है पानी ले रही है और फिर से एक बार फ्रेश पानी से ब्लैंकेट को धोया जाएगा। तो इस प्रोसेस से दोस्तों अगर घर में ही अगर आप ब्लैंकेट को अपने धोते हैं तो आपको बिल्कुल भी ड्राई क्लीन में देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपके पैसे भी बच जाएंगे। पानी भर चुका है दोस्तों, फिर से मशीन ने ब्लैंकेट को धोना शुरू कर दिया है। तो मैं आपको ईच एंड एवरी यहाँ पे प्रोसीजर बता रही हूँ ताकि कोई भी डाउट आपको ना रहे। 28 मिनट्स अभी भी आपका बचा है, 24 मिनट्स यहाँ पे आपका बचा है और दोबारा से मशीन जो है पानी पूरा निकाल देगा, फिर से इसको स्पिन करेगा और स्पिनिंग यहाँ पे स्टार्ट हो गया है। तो तीसरा जो स्पिनिंग है दोस्तों वो कंप्लीट हो चुका है। अब आप देख पा रहे होंगे दोबारा से मशीन फोर्थ टाइम पानी ले रहा है। इसका मतलब देख पा रहे होंगे कि कितने अच्छे से हमारी जो ब्लैंकेट है वो धुल रही है। तो ये प्रोसीजर जो है दोस्तों सारा का सारा रिंस पे ही हो रहा है। तो लाइट देखिए आप, रिंस पे ही ब्लिंक कर रही है। पानी भर जाने के बाद में दोबारा से वॉश हो रही है हमारी ब्लैंकेट। तो कई लोगों के क्वेश्चंस आते हैं कि इस मोड में मशीन कितने बार पानी लेती है, और इसीलिए मैंने इसमें क्लियरली आपको बताया कि कितने बार मशीन ने पानी लिया है। अब फोर्थ टाइम भी हमारी ब्लैंकेट धुल गई है, पानी पूरा निकाल रहा है मशीन। अब दोस्तों जो है लास्ट प्रोसीजर चल रहा है स्पिनिंग का, देखिए ब्लिंक हो रही है लाइट, तो यहाँ पे स्पिनिंग हो रहा है, लास्ट के 10 मिनट यहाँ पे बचे हुए हैं। अब और ये पानी नहीं लेने वाला है, 4 बार कुल मिला के इस मोड पे पानी लिया है मशीन ने। पूरी तरीके से पानी जो है निकल जाने के बाद में अब बस स्पिनिंग होगी। बस ये लास्ट बार स्पिन हो रहा है, इसके बाद में प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि ब्लैंकेट जो हमारी कैसी धुली है। तो आपने देखा कितना आसान है, डबल बेड ब्लैंकेट को भी आसानी से आप 6.5 केजी के मशीन में आसानी से धो सकते हैं। बहुत लोग ये क्वेश्चन आते हैं कि कितनी केजी की हमें मशीन चाहिए ब्लैंकेट धोने के लिए, वो भी डबल बेड वाली। कई लोगों को ये भी डाउट रहता है दोस्तों कि 6.5 केजी की मशीन में हम ब्लैंकेट को नहीं धो सकते हैं, वो भी डबल बेड वाला। तो ये डाउट है, I am sure अभी क्लियर हो गया होगा आपका। स्पिनिंग प्रोसेस जो हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब एक बीप बजेगी।
तो इस मशीन में लास्ट में इस तरीके की बीप बजती है जब प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पे हम कर देंगे मशीन को ऑफ, साथ ही मेन स्विच को भी हम ऑफ कर देंगे। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ब्लैंकेट जो है कितने अच्छे तरीके से वॉश हुई है और मैं टच कर पा रही हूँ, फील कर पा रही हूँ कि ज़्यादा गीली भी नहीं है ब्लैंकेट। अदरवाइज़ ऐसे आप मैनुअली ब्लैंकेट को धोते हैं तो जल्दी ब्लैंकेट जो है सूखती नहीं है। इस प्रकार से अगर आप धोएंगे तो ब्लैंकेट देखिए कितने अच्छे से सूख गई और पार्शली सूख गई है। आप उसको बाहर डालेंगे, बहुत ही कम समय लगेगा ब्लैंकेट को सूखने के लिए। अगर आप मशीन लेने का सोच रहे हैं दोस्तों, washing machine, तो मैं रेकमेंड करूंगी तो आप ये मशीन ज़रूर लें, क्योंकि ये बहुत ही काम की है और बजट वाली मशीन है और बहुत ही सिंपल इसका ऑपरेशन है, बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं है। अगर आप इस मशीन को ख़रीदना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं और भारी डिस्काउंट में इसे आप ख़रीद भी सकते हैं। तो जैसे कि आपने देख ही लिया कि ब्लैंकेट को धोना कितना आसान है, वो भी किंग साइज़ वाली ब्लैंकेट को। तो ये रिक्वेस्टेड वीडियो था दोस्तों, काफ़ी लोगों को ये क्वेरी थी कि हम सिक्स पॉइंट फाइव के जी की इस मशीन में ब्लैंकेट को धो सकते हैं कि नहीं। तो I am sure आपका डाउट जो है वो एकदम क्लियर हो गया होगा और काफ़ी सारे मेरे सब्सक्राइबर्स ने इस मशीन को ख़रीदा है दोस्तों, इसीलिए मैं रेकमेंड करूँगी कि, और बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव फीडबैक भी आ रहे हैं, तो आप भी लेने का सोच रहे हैं तो इस मशीन के ऊपर ज़रूर एक बार देख लीजिए और सारे फीचर्स चेक कर लीजिए। अभी विंटर का सीज़न भी आने वाला है तो ये वीडियो जो है आपके बहुत काम आने वाली है। और ब्लैंकेट को हम जब नहीं यूज़ करते हैं तो हमेशा हम जो है घड़ी करके उसको रख देते हैं अंदर, और उसके जब हम बाहर निकालते हैं यूज़ करने के लिए उसमें एक बहुत ही अजीब सी स्मेल आती है। तो मैं ज़रूर आपको कहना चाहूँगी जब भी आप ब्लैंकेट को यूज़ करें इसको धो के यूज़ करें। दोस्तों ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मेरे चैनल पे आपको मिलते रहते हैं जो आपकी लाइफ को आसान बना देते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, उससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। Thank you so much for watching this video friends, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।